So good morning students, myself Shubham Singh Yadav, I am your maths teacher. So आज हम पढ़ेंगे, बाकी इंट्रोडक्शन आपका तो हम बाद में ले लेंगे। तो आज हम पढ़ेंगे परसेंटेज, ठीक है। तो आप लोगों ने पहले परसेंटेज पढ़ पढ़ रखा है, ठीक है। तो कोई भी डाउट वगैरह हो आप मुझसे पूछ लेना, जहाँ कहीं भी ना समझ में आए या जहाँ कहीं भी डाउट हो। ओके, सो सबसे पहले जो नाम है परसेंटेज। परसेंटेज का मतलब क्या होता है? परसेंटेज जो है वो दो वर्ड से मिलके बना हुआ है, ठीक है। अगर हम परसेंट लिखते हैं तो ये है हमारा परसेंट, ठीक है। परसेंट जो है वो दो वर्ड से, एक तो है हमारा पर और एक है सेंट। सेंट का मतलब आप लोगों को पता है क्या होता है? सेंट का मतलब होता है हंड्रेड, ठीक है। और पर का मतलब होगा कि पर हंड्रेड में कोई वैल्यू क्या होगी। जैसे अगर ये जो सेंट है इसका मतलब होता है हमारा क्या चीज, हंड्रेड। क्या होगा? हंड्रेड होगा। ओके, सो लेट्स एग्जांपल एक लेते हैं। जैसे कहीं एग्जाम हुआ या कुछ भी हुआ तो तुमने स्कोर किया टोटल 84 मार्क्स, ठीक है, out of hundred. So we can say that you have scored 84% marks. Got it? समझ में आया कि नहीं आया? तो पर हंड्रेड में कोई भी वैल्यू कितना हमने स्कोर किया, हंड्रेड में कितना हमारे पास वैल्यू आती है वही होगा हंड्रेड परसेंट, एटी फोर परसेंट। जैसे एग्जाम्पल के लिए एक और अगर अल्फाबेट लेते हैं कि ए परसेंट मार्क्स तुम्हारे आए, ओके, ए परसेंट। अब ये जो परसेंट का ये जो साइन है ना, अगर इसको हम फ्रैक्शन में लिखते हैं, ये हमारे पास ए परसेंट, ओके, ए परसेंट को हम लोग लिख सकते हैं क्या चीज, ए अपॉन में हंड्रेड, ए अपॉन में हंड्रेड। समझ में आया कि नहीं आया? जैसे यहाँ पे अगर 84 मार्क्स आ रहे थे out of hundred, it means that you have scored 84% marks. Got it? समझ में आया कि नहीं आया? 84%। If you have a a percent marks scored, a अब कुछ भी हो सकता है, 20, 25, 45, 65, तो it means that you have score 65 marks out of 100। अब जरूरी तो है नहीं कि हर बार जो एग्जाम होगा हमारा वो क्या होगा, 100 मार्क्स का होगा। So how we will calculate how much percentage you have scored. समझ में आया कि नहीं आया? जैसे मान लो एग्जाम होता है, मैक्सिमम जो मार्क्स होगा, एग्जाम होता है तो मैक्सिमम मार्क्स लिखा रहता है ना कि कितने मार्क्स का एग्जाम होने वाला है। तो लेट से कि 60 मार्क्स का टोटल 60 मार्क्स का एग्जाम हुआ, तो कितना स्कोर कर पाओगे तुम? 30, 40, one number choose, 40 marks. So marks scored Marks scored by, what is your name? Pratnesh. So marks score, mark score by Pratnesh is equals to let's say 40 marks. So how we will calculate how much percentage you have scored. So हमें क्या करना है, ये 40 मार्क्स तुमने स्कोर्ड किया था, 40 marks out of which 60, 60। पर मैंने तो कहा कि यहाँ पे नीचे 60, हमें तो कैलकुलेट करना है कि 100 में से कितना मार्क्स गया। सो इसको अब हम क्या करेंगे, या तो इसको नीचे 100 बनाओ, कैसे भी नीचे 100 कैसे बना सकते हैं, या तो हम कर सकते हैं इसको अगर हम 6 से डिवाइड कर देंगे तो 10 होगा और इंटू 10 करेंगे तो 100 बन सकता है। जैसे मान लो यहाँ पे ये 60 है, 60 है और इसको हमने डिवाइड कर दिया 6 से, ठीक है, और इसको अब मल्टीप्लाई कर देते हैं 10 से। क्या करते हैं, 10 से मल्टीप्लाई कर देते हैं। अगर हम इसको 6 से डिवाइड करेंगे तो ये हो जाएगा 10 और 10 इंटू 10 कितना हो जाएगा, 100 हो जाएगा। 40 नहीं काटेंगे, अभी बता रहा हूँ। देखे होगे ना कि हम किसी भी अगर दो equation दे रखा है राइट और लेफ्ट साइड, तो दोनों साइड सेम नंबर ऐड कर सकते हैं, दोनों साइड सेम नंबर सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं, सेम नंबर मल्टीप्लाई कर सकते हैं, सेम नंबर डिवाइड कर सकते हैं। नहीं समझ में आ रहा है तो ठीक है, अगर ऐसे नहीं आ रहा है अगर समझ में तो कोई बात नहीं, आ रहा है समझ में तो हम ऊपर नीचे दोनों को क्या करते, यहाँ पे ये 60 है, हमने तो देखा अभी कि नीचे 100, अभी ये सबसे Basic फॉर्म है, ये करने की जरूरत नहीं है। अगर हम डायरेक्ट 100 से भी मल्टीप्लाई कर देते हैं तो हमें परसेंटेज पता चल जाता है, ठीक है ना। तो अगर यहाँ पे अगर डायरेक्ट परसेंटेज निकालना रहता तो हम दो तीन तरीका समझेंगे, एक ही चीज नहीं समझेंगे कि जैसे कई सारे नंबर रहते हैं जो नीचे ऊपर दोनों से कट जाते हैं, तो हमें एकदम Basic लेवल से एक मेथड दो मेथड जितना भी होगा उस तरीके से पढ़ेंगे। तो जो Basic तरीका था वो ये था कि नीचे अगर 100 आउट ऑफ 100 परसेंट का मतलब क्या था कि पर 100 में से how much percent, percentage, how much portion जो होगा वो हमारे पास होगा। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा? तो हमें तो कंपेयर करना था किससे, 100 में से, लेकिन यहां तो टोटल 60 मार्क्स का ही था, तो हम कैसे कैलकुलेट करेंगे, नीचे क्या कह रहे हो, डिवाइड बाई 100 करेंगे। अब देखो हम पहले यहां तक पहले समझ में आएगा नहीं क्या, परसेंटेज का सिंपल मतलब ये होता है कि पर 100 में हमारे पोर्शन में कितना है। समझ में आया कि नहीं आया? चलो ठीक है, अब नेक्स्ट देखते हैं। एक और सुने होंगे फ्रैक्शन। फ्रैक्शन पता है क्या होता है? क्या होता है फ्रैक्शन? फ्रैक्शन होता है कोई भी P बाई क्यू फॉर्म में होगा, ठीक है, P बाई क्यू के फॉर्म में होगा, और ये जो फ्रैक्शन होता है वो ठीक है P और अपॉन Q के फॉर्म में होगा, ठीक है। ये जो ऊपर वाला नंबर होगा उसको क्या कहते हैं और नीचे वाले को क्या कहते हैं? ऊपर वाले को क्या कहते हैं? न्यूमरेटर, ओके। और नीचे वाला जो वैल्यू होता है उसको क्या कहते हैं?
डिनोमिनेटर। ओके, जैसे मैं एक एग्जांपल लिखता हूं, वन अपॉन में फोर मान लो। What does it means? One upon four का क्या मतलब हुआ? जैसे मान लो कोई भी एक स्क्वायर, एक बॉक्स ले लो, ये स्क्वायर है, ठीक है, we have divided it into four equal parts, first, second, third and fourth. Okay, अब इसका मतलब क्या हुआ? अगर वन बाई मैं फोर लिख रहा हूं तो अब पढ़े होगे बचपन में कि शेड करो वन बाई फोर्थ एरिया इसका, ठीक है। तो अगर वन बाई फोर, चार में से एक को क्या करना है हमें, शेड करना है। मान लो क्या करना है, शेड अगर करना हो तो हमने एक कोई सा भी इसमें से ये शेड कर दिए, क्या हो गया, शेड कर दिए, तो ये फ्रैक्शन क्या होगा, वन अपॉन फोर, ठीक है। अब फ्रैक्शन और परसेंटेज में एक रिलेशन है, किसमें, परसेंट में। अब इसमें रिलेशन क्या है, जैसे मान लो ये वन अपॉन फोर था तो इसका मतलब हमें क्या समझ में आया कि चार में से एक एरिया को शेड करना था, चार में से चार पोर्शन दिए हुए थे इक्वल, उसमें से हमें एक को अगर शेड करना था तो इस वाले रीजन को हमने क्या कर दिया था, शेड कर दिया था। समझ में आया कि नहीं आया? अब इसको अगर हमें कन्वर्ट करना हो किससे, फ्रैक्शन से परसेंटेज में, क्या करेंगे, इंटू हंड्रेड, मल्टीप्लाई बाई हंड्रेड कर देंगे। तो यहाँ पे अगर कोई भी एक फ्रैक्शन हो, यहाँ पे एक फ्रैक्शन हो, अगर हमें इसको कन्वर्ट करना हो किसमें, परसेंटेज में, परसेंट परसेंट में, तो क्या करेंगे, मल्टीप्लाइड बाई हंड्रेड कर देंगे। तो यहाँ पे क्या हो गया, अब वन अपॉन फोर था तो वन अपॉन फोर और इंटू कर देंगे hundred, one upon four into hundred. When we will divide four से फोर वन जा और फोर ट्वेंटी फाइव, तो इस यहां से क्या आ जाएगा ट्वेंटी फाइव और यहां पे आ जाएगा परसेंट का साइन। ये क्या है, परसेंट का साइन है। समझ में आया कि नहीं आया? परसेंट ये होगा हमारा, परसेंट को ऐसे डिनोट करते हैं, एक लाइन और दो डॉट होगा। समझ में आया कि नहीं आया? अब दूसरा चीज जो हमें पढ़ना है, अब अगर परसेंटेज, अब हमें हमारे पास फ्रैक्शन वैल्यू दिया था, हमने उसको क्या कर दिया, परसेंटेज में कन्वर्ट कर दिया। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? समझ में आ रहा है तुमको? तो फ्रैक्शन था, उसको हमें अगर परसेंटेज में कन्वर्ट करना होगा तो क्या करेंगे, इंटू हंड्रेड कर देंगे, ठीक है। अब कोई सा भी अब फ्रैक्शन, अब जैसे इसके पहले अभी जब हम पढ़ रहे थे प्रीवियस क्लास में, तो यहाँ पे क्या था, 60 मार्क्स था टोटल और ये 40 था। इसको हम फ्रैक, ये भी तो एक फ्रैक्शन है, क्या है, ऊपर न्यूमरेटर और नीचे डिनोमिनेटर दे रखा है, ठीक है ना। तो अब हम इसको फ्रैक्शन में अगर कन्वर्ट करें तो ये जीरो से ये जीरो कट जाएगा, ये अगर इसको काटेंगे तो टू टाइम्स में जाएगा और ये थ्री टाइम्स में जाएगा, मतलब ये जो फ्रैक्शन आएगा वो कितना आ जाएगा, two by three, two upon three. अभी तो हमने देखा कि अगर हमें फ्रैक्शन से अगर परसेंटेज में जाना होगा तो हम क्या करेंगे, इंटू हंड्रेड कर देंगे। तो सिंपल हमारे पास ये एक फ्रैक्शन था, अगर इसको परसेंटेज में कन्वर्ट करना है तो two by two by three और इंटू कर देंगे hundred, two by three into hundred. समझ में आया कि नहीं आया? क्या हो गया, कोई डाउट है? समझ नहीं आया? आ गया। अब इसको जब थ्री से डिवाइड करेंगे तो कितने टाइम्स में हंड्रेड डिवाइड होगा? Thirty three point three three, thirty three point three three. अब ये आते जाएगा, फिर इसको टू टाइम्स मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा? Sixty six point six six percent. समझ में आया कि नहीं आया? हम्म, तो कोई भी, अब इससे हमें पता चल गया कि कितना परसेंट मार्क्स स्कोर किए तुम, 66.66% मार्क्स स्कोर किए। तो ये था परसेंटेज का सबसे बेसिक। अब ये तो था कि अगर कोई सा भी हमें अगर फ्रैक्शन दिया हुआ हो तो हम उसको कैसे परसेंटेज में कन्वर्ट करेंगे। समझ में आया कि नहीं आया? कैसे करेंगे कन्वर्ट अगर फ्रैक्शन से परसेंटेज में करना होगा तो? इनटू कोई भी फ्रैक्शन होगा, फ्रैक्शन लिख लो सिंपल और उसको 100 से मल्टीप्लाई कर लो। अब अगर हमारे पास मान लो परसेंटेज की वैल्यू दिया हो, अभी मैंने यहाँ पे बताया था आप लोगों को कि अगर ये ए परसेंट है मतलब हम इसको लिख सकते हैं क्या चीज, ए अपॉन में 100। इट मीन्स दैट जो हमारे पास जो हमारा शेयर है कितना, ये 84 तुम्हारा मार्क्स है, you have scored 84 marks out of which 100 marks. तो इससे हमें पता चला कि ये 84%। अगर ये परसेंटेज में दिया हो तो हम फ्रैक्शन में कन्वर्ट कर लेंगे। अभी तक तो हमने सीखा कि अगर हमारे पास फ्रैक्शन होगा, ये फ्रैक्शन था, इसको हमने परसेंटेज में कैसे कन्वर्ट करना है, तो हमें क्या करना था, फ्रैक्शन दिया होगा इंटू हंड्रेड करेंगे तो परसेंटेज में कन्वर्ट हो। और परसेंटेज का सिंबल आप लोगों को पता है, तो हर बार जब परसेंटेज में लगाना बताना होगा तो ऐसा सिंबल हम यूज करेंगे, ठीक है ना। अब नेक्स्ट देखते हैं कि अगर परसेंटेज दिया होगा, अगर परसेंट में मान लो होगा, परसेंटेज से अगर हमें जाना होगा फ्रैक्शन में, तब क्या करेंगे, डिवाइड बाई हंड्रेड। कौन बोला divide by hundred? Very good. अब ये है परसेंटेज में, अभी यहाँ पे कितना परसेंट आ रहा था, 25% मार्क्स आ रहा था। अब ये 25 को ही लेके चलते हैं। अगर हमारे पास पहला मान लो दे रखा है 25%, कितना है 25%, ठीक है ना। फिर अगर हमारे पास कोई सा भी वैल्यू हो, अगर उसको फ्रैक्शन में कन्वर्ट करना हो तो ये वाला जब सिंबल हटाते हैं हम तो क्या आ जाएगा, अपॉन में हंड्रेड। क्या लिख रहे हो, क्या बता रहे हो, समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा? पीछे समझ में आ रहा है? हम्म? अगर कोई सा भी हमारे पास परसेंटेज में दिया हो तो जब ये सिंबल हटाते हैं तो अपॉन में क्या हो जाता है, हंड्रेड हो जाएगा। क्या होगा, अपॉन में हंड्रेड हो जाएगा। बस ये दो चीजें याद रखनी है कि अगर हमारे पास अगर परसेंटेज वैल्यू दिया हो, परसेंट का जब साइन हटाएंगे तो अपॉन में हंड्रेड आ जाएगा। सेंट का मतलब होता है हंड्रेड, तो पर हंड्रेड में हमारे शेयर में, हमारे पोर्शन में कितना शेयर है वही होता है परसेंटेज का वैल्यू। समझ में आया कि नहीं आया? आउट ऑफ हंड्रेड हमारे फेवर में कितना है वही होगा परसेंटेज। समझ में आया कि नहीं आया? नेक्स्ट देखते हैं, ये हो गया। अब हमारे पास सबसे पहला है कि 25 परसेंट, कितना है? 25 परसेंट। अभी हमने बताया कि जब ये परसेंटेज का सिंबल हटाएँगे तो 25 एज इट इज रह जाएगा। यहाँ पे ए कुछ भी हो सकता है, ए कोई भी नंबर हो सकता है, 5 परसेंट, 25 परसेंट, हंड्रेड परसेंट। तो इसको हमें क्या करना है, ए एज इट इज लिखना है, लिखना है। और ये जो परसेंटेज का सिंबल होगा अगर वो हट रहा है, परसेंटेज का मतलब होता है 100, तो ये हो जाएगा ए अपॉन में 100। अब ये चीज आप लोगों को क्या करना है, याद रखना है। समझ में आया कि नहीं? अब हम कोई सा भी वैल्यू, कोई सा भी नंबर हो, हम उसको कन्वर्ट कर सकते हैं। ये है 25 परसेंट। 25 परसेंट को अगर हमें करना है किसमें, फ्रैक्शन में। मैंने बताया अगर ए होगा तो ए 25 है, ए की वैल्यू यहाँ पे क्या है, 25 दे रखा है, ए की वैल्यू क्या है 25, तो यहाँ पे ये हो जाएगा, हम लिख देंगे 25, परसेंटेज का जब सिंबल हटाएँगे तो क्या होगा, अपॉन में 100, अपॉन में हो जाएगा 100। समझ में आया कि नहीं आया? क्या और ये डिवाइड हो सकता है, फर्दर कट सकता है? तो ये 25 वन जा 25, 25 फोर जा, ये आ जाएगा हमारे पास फ्रैक्शन वन अपॉन फोर। और अभी यहाँ पे भी देखो, जब वन अपॉन फोर को हमने परसेंटेज में कन्वर्ट किया था तो 25 परसेंट आ रहा था, और जब अब हमने दोबारा 25 को फ्रैक्शन में कन्वर्ट किया तो वन अपॉन फोर आया। समझ में आया कि नहीं आया? ये था सबसे बेसिक कॉन्सेप्ट। अगर दो चार नंबर और बताना हो आप लोगों को, दो चार और एग्जाम्पल देख लेते हैं, उसके हेल्प से कन्वर्ट करना बताना सब लोग। अगर मान लो 15 परसेंट दे रखा है तो फ्रैक्शन में क्या होगा? वेरी गुड। अब ये सबसे पहले क्या करेंगे, 15 परसेंटेज को जब हटाएँगे तो ये हो जाएगा 100। अब 5 से ये 3 टाइम्स में और 5 से ये 20 टाइम्स में जाएगा तो फ्रैक्शन हो जाएगा क्या, 3 अपॉन में 20। समझ में आया कि नहीं आया? नेक्स्ट एक, एक एग्जांपल लास्ट और देख लो, बताओ कोई सा भी नंबर, बताओ कोई नंबर बताओ। 58, ओके 58 परसेंट, तो ये हो जाएगा 58 अपॉन में 100। अब ये दोनों 2 से डिवाइड हो रहा है, तो जब 2 से डिवाइड करेंगे तो क्या हो जाएगा, 29 अपॉन में 50। ये है फ्रैक्शन, और फ्रैक्शन वैल्यू जो होगा अब ये फर्दर नहीं डिवाइड हो सकता, तो ये हमारा सबसे स्मॉलेस्ट फ्रैक्शन में होगा, फिर ये भी होगा और ये भी होगा। समझ में आया कि नहीं आप लोगों को? समझ में आया? अब नेक्स्ट देखते हैं। अब बेसिक तो आप लोगों ने सीख लिया है कि अगर परसेंटेज, परसेंटेज का मतलब क्या होता है, पर हंड्रेड का मतलब क्या हुआ, हमारे फेवर में कितना नंबर है out of hundred, out of hundred. समझ में आया कि नहीं आया? तो अगर 100 के कंपैरिजन में, जैसे you have scored 40 मार्क्स आउट ऑफ 60। अब इसको परसेंटेज में बताना हो तो क्या करेंगे, हमने हमारे पास फ्रैक्शन वही था, 40 अपॉन 60 इंटू कर देंगे 100। जब ये फ्रैक्शन में था, फ्रैक्शन से जब हमें जाना है किसमें, परसेंटेज में, तो क्या करते हैं, इंटू हंड्रेड करते हैं ना, तो इंटू हंड्रेड कर देंगे तो वही हमारा फ्रैक्शन जो आ रहा था कितना आएगा, 66.66, और ये परसेंटेज का सिंबल लगाएंगे। और दोबारा अगर हमारे पास मान लो ये परसेंटेज में वैल्यू था, ठीक है, अब ये हमारे पास परसेंटेज में हो कि 66.66% था, इसको अब कन्वर्ट करना हो वापस फ्रैक्शन में तो क्या करेंगे, अपॉन हंड्रेड, अपॉन हंड्रेड, तो ये हो जाएगा सिक्स सिक्सटी सिक्स अपॉन सिक्स। ये परसेंटेज का सिंबल बताया हूं हटेगा क्योंकि हमें तो फ्रैक्शन में करना था, तो it will be upon hundred हो जाएगा। अपॉन हंड्रेड करने से क्या आंसर आएगा? अब इसको अगर लगभग हम डिवाइड करेंगे ना तो ये टू टाइम्स में जाएगा और ये लगभग थ्री टाइम्स में जाएगा, तो क्या हो जाएगा, टू बाई थ्री होगा। समझ में आएगा ना? थर्टी थ्री पॉइंट थ्री थ्री होता है, फिर उसके बाद सिक्सटी सिक्स पॉइंट सिक्स सिक्स होगा, उसके बाद नाइनटी नाइन पॉइंट नाइन नाइन होगा। एग्जैक्ट हंड्रेड नहीं होगा, अप्रॉक्स वैल्यू मानी जाती है। क्या होगा, अप्रॉक्स में वैल्यू ये होगा। समझ में आया कि नहीं आया आप लोगों को? समझ में आया? चलो ठीक है, अब थोड़ा अब हम लोग क्लास को आगे बढ़ाते हैं, ठीक है। अगर मान लो दिया हो कि फिफ्टीन परसेंट, फिफ्टीन परसेंट ऑफ, दो चार क्वेश्चन प्रैक्टिस करते हैं, कोई भी डाउट होगा तो बताना, ठीक है ना। What is your name? Aryan. किस क्लास में? एट्थ क्लास में। Okay, fifty, fifteen percent of x minus y is equals to let's say twenty percent, twenty percent of x plus y. ये क्या है, fifteen percent of x minus y है और बराबर है twenty percent of x plus y के। अब हमें फाइंड करना है क्या चीज, ratio of, find ratio of x and y. Ratio का मतलब पता है आप लोगों को? रेशियो, तो ये रेशियो क्या हो जाएगा, एक्स रेशियो और वाई, मतलब हमें इस चीज की वैल्यू कैलकुलेट करना है। कर रहे हैं आप लोग? Where is your notebook? Four upon three, ले आओ कॉपी नोटबुक ले आओ।
क्या अभी चेक करते हैं, हो गया सबका? हम्म, कितना आंसर आया? फोर इज टू थ्री हो गया? नहीं आया आपका? आर्यन, आर्यन नाम है ना, कितना आया? थ्री बाई फोर। लास्ट नहीं आया? चलो ठीक है, इधर देखो सब, इधर देखो ध्यान से और देखना किसका किसका सही आया और किसका गलत आया, और नहीं आया तो ये चीज अच्छे से देखना, बहुत ईजी है, ठीक है ना। ये है, हमने, हमने अभी देखा कि रेशियो बताना है। रेशियो भी क्या है, रेशियो भी एक तरीके का, तो ये इसको ऐसे भी तो लिख सकते हैं, x अपॉन में y लिख सकते हैं ना। X अपॉन में y जो आंसर आएगा इसी को हम लिख देंगे x रेशियो और y। समझ में आया कि नहीं आया? ऐसे लिख देंगे, ठीक है ना। अब देखते हैं यहाँ पे है 15%, तो 15, तो 15 अभी हमने देखा अगर ये परसेंटेज से हमें किसमें जाना है, फ्रैक्शन में जाना है ना, तो क्या करेंगे, अपॉन 100, तो 15 अपॉन 100, ठीक है। यहाँ x y, x minus y था तो x minus y as it is लिख दिए, कोई चेंज हुआ वैल्यू में? नहीं हुआ ना। हम तो लिख सकते हैं ना 15% होगा तो 15 अपॉन में 100, ओके। ये इज इक्वल्स टू यहाँ पे है 20% तो 20 और अपॉन में कर देंगे 100, 20 अपॉन में 100 और x plus y as it is लिख देंगे, x प्लस का y। समझ में आया कि नहीं आया? अब ये 100 इधर क्या हो रहा है, इसके साथ मल्टीप्लाई हो रहा है, डिवाइड हो रहा है, 120 को क्या कर रहा है, 20 को 100 डिवाइड कर रहा है ना, इस साइड आएगा तो क्या होगा, मल्टीप्लाई होगा, और यहाँ पे अपॉन में 100 है तो ये 100 और ये 100 कट जाएगा कि नहीं कट जाएगा? अगर किसी को डाउट है तो बताओ कैसे होगा, बताता हूं। पता है ना, ये 100 अगर इधर डिवाइड हो रहा है, इधर आएगा तो मल्टीप्लाई होगा, यहाँ डिवाइजर में एक वैल्यू पहले से है तो 100 और 100 क्या हो जाएगा, कट जाएगा, कट जाएगा, कैंसिल हो, कैंसिल हो जाएगा। यहाँ पे 15 को 5 से अगर डिवाइड करेंगे तो 3 टाइम्स में, और 20 को करेंगे तो 4 टाइम्स में। अब ये 3 क्या हो रहा है, यहाँ पे आ जाएगा 3x माइनस का y is equals to 4 और यहाँ x plus y। Got it? समझ में आया कि नहीं सबको? फिर लास्ट समझ में आया? सबसे पहले हमने क्या किया, 15% को 15 अपॉन में 100, x माइनस वाई था तो x माइनस वाई लिखा, इज इक्वल्स टू की जगह इज इक्वल्स टू 20 को 20% को लिखेंगे 20 अपॉन में 100 और x प्लस वाई को x प्लस वाई लिख दिए। समझ में आया रहे? समझ में आया कि नहीं सबको? अब ये हो जाएगा हमारा 3। अब ये क्या हो रहा है, ये ब्रैकेट के अंदर है और ये ब्रैकेट के अंदर क्या होता है फिर मल्टीप्लीकेशन होगा। क्या होगा, मल्टीप्लीकेशन होगा। तो अगर हम मल्टीप्लाई करेंगे तो 3 इंटू एक्स क्या हो जाएगा, 3x।
फिर क्या होगा? माइनस माइनस है तो प्लस और माइनस आप लोगों को पता है ना, प्लस माइनस क्या होता है? हम्म कि लिख दूं उधर एक साइड में, माइनस माइनस क्या होगा? Minus into minus plus, plus into plus, minus into plus, plus into minus, god very good. तो यहाँ पे ये प्लस है और यहाँ माइनस, तो प्लस माइनस होगा माइनस, ये हो जाएगा थ्री वाई। क्या होगा? थ्री वाई। समझ में आया कि नहीं आया? Is equals to four x हो जाएगा, फोर एक्स और ये प्लस क्या है तो हो जाएगा फोर और वाई। समझ में आया? हम्म अब हम क्या करेंगे, ये थ्री एक्स को उधर भेज देंगे, उस साइड ट्रांसफर करेंगे और फोर वाई को इस साइड ट्रांसफर करेंगे। समझ में आया कि नहीं आया? तो अगर ट्रांसफर करते हैं तो ये उस साइड जाएगा, तो यहाँ तो हो जाएगा माइनस का माइनस, ये थ्री वाई पहले से है तो इसको यहीं रहने दो, ठीक है। ये फोर वाई इधर आएगा तो यहाँ प्लस में है, इस साइड आएगा तो क्या हो जाएगा, माइनस का फोर और वाई हो जाएगा, ठीक है। इज इक्वल्स टू, ये जब थ्री एक्स, यहाँ फोर एक्स पहले से था, ये फोर एक्स, ठीक है ना, और जब ये थ्री एक्स उस साइड जाएगा तो क्या होगा, माइनस थ्री एक्स हो जाएगा, तो ये हो गया माइनस का थ्री एक्स। सबको समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? हम्म? तो यहां से ये हो जाएगा plus minus, minus minus, minus minus होगा प्लस, और साइन किसका रहेगा, माइनस का। बड़े वाले नंबर का साइन रहता है और बाकी पता ही है माइनस माइनस प्लस होगा, प्लस माइनस माइनस होगा और माइनस प्लस भी माइनस होगा, ठीक है। तो यहां से आ जाएगा इज इक्वल्स टू माइनस का seven y is equals to four x minus three x, one x, simple x लिख दें। हमें तो रेशियो निकालना था एक्स अपॉन में वाई का, क्या निकालना था, एक्स अपॉन वाई का। तो ये वाई को, वाई यहाँ माइनस सेवन एक्स के साथ क्या हो रहा है, मल्टीप्लाई हो रहा है। जब y उस साइड जाएगा तो क्या होगा, डिवाइड हो जाएगा। तो यहां से अगर हम कर दें तो माइनस सेवन को यहीं रहने देते हैं और माइनस सेवन के सारे नंबर के नीचे वन तो हो सकता है ना, इसको लिख सकते हैं माइनस सेवन अपॉन में वन, और ये हो जाएगा इज इक्वल्स टू में एक्स अपॉन में वाई। क्या हो जाएगा, एक्स अपॉन में वाई। तो एक्स की वैल्यू, एक्स की जगह पे क्या लिखेंगे, माइनस के सेवन, वाई के जगह पे होगा वन। तो जो रेशियो हमारे पास आएगा वो क्या हो जाएगा, अब हमें रेशियो एक्स रेशियो है ये भी ध्यान देना है, उल्टा नहीं करना है। एक्स की वैल्यू यहाँ पे होगा माइनस सेवन और डिनोमिनेटर में है वाई, तो वाई के पार्ट पे क्या होगा, वन होगा। समझ में आया कि नहीं आया? तो जो रेशियो होगा वो था हमारा एक्स रेशियो और वाई, तो जो रेशियो हो जाएगा माइनस सेवन रेशियो और वन। सबको समझ में आया कि नहीं आया? हम्म, एक बार और समझाएं या सबको समझ में आ गया? लास्ट समझ में आया पक्का? सबसे पहले देखो एक बार और, हम्म रेशियो नेगेटिव में क्यों नहीं हो सकता? रेशियो तो कुछ भी, रेशियो का मतलब क्या है, कोई भी फ्रैक्शन वैल्यू होगी उसको सिंपल कन्वर्ट कर दो रेशियो में, ठीक है ना।
ये क्या है, ये एक कंडीशन था। ये जो क्या है 15% percent of x minus y is equals to twenty percent of x plus y. किसका क्वेश्चन था ये नेगेटिव वाला? आर्यन। तो ये क्या है, एक कंडीशन है कि x और y की ऐसी क्या वैल्यू होगी, मतलब किस रेशियो में होगा, ठीक है ना। अब ये कल के दिन ये नंबर अगर माइनस सेवन और वन हो तो भी इस कंडीशन को सेटिस्फाई करेगा। रेशियो में है ना, ये फ्रैक्शन में वैल्यू है, तो अगर मैं इसको जैसे यहाँ पे है माइनस, यहाँ पे क्या है माइनस सेवन अपॉन वन आया है, ये x अपॉन में y की वैल्यू आया है। इस चीज को ये जो है minus one upon minus seven upon one है, इसको अगर ऊपर नीचे डिनोमिनेटर और न्यूमरेटर को सुने हो ना कि जैसे मान लो ये न्यूमरेटर है और ये अपॉन में डिनोमिनेटर है, ठीक है। कोई भी नंबर से इन दोनों को सेम नंबर से इन दोनों को हम क्या कर सकते हैं, सेम नंबर से मल्टीप्लाई कर सकते हैं और सेम नंबर से डिवाइड कर सकते हैं। समझ में आया कि नहीं आया? सेम नंबर से हम न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर को अगर मल्टीप्लाई या डिवाइड करते हैं तो वैल्यू चेंज नहीं होती है। अब कैसे नहीं होती है उसको देखते हैं। जैसे माइनस, थोड़ा एक इजी नंबर लेते हैं, जैसे वन अपॉन में फोर है। वन अपॉन में क्या है, वन अपॉन फोर है। हमने देखा कि किसी भी नंबर से इसको हम मल्टीप्लाई कर सकते हैं, किसी भी नंबर से वो दोनों को करना है, क्या करना है, न्यूमरेटर एंड दोनों को वी हैव टू डिवाइड और multiply by the same number, then the fraction will ratio will be और फ्रैक्शन will be same. Fraction क्या होगा, सेम होगा। समझ में आएगा नहीं? अब कैसे होगा, जैसे सबसे पहले मैंने कहा कि मल्टीप्लाई कर सकते हैं सेम नंबर से, ठीक है ना। अब दोनों को मल्टीप्लाई करता हूं, ऊपर भी मैं टू से और नीचे वाले को भी मैं मल्टीप्लाई कर देता हूं टू से, ठीक है। तो वन इंटू टू क्या होगा, वन इंटू टू टू, और two into four eight, eight. अब ये वैल्यू आ गया, ठीक है। हमारे पास तो सबसे पहला जो फ्रैक्शन था ये था वन अपॉन में फोर, क्या था, वन अपॉन फोर। इसको अगर टू से डिवाइड करो तो वन और टू से डिवाइड करो तो फोर, देखो वन अपॉन फोर आ गया। मतलब हम क्या कह सकते हैं कि ये जो वन अपॉन फोर है ये बराबर होगा टू अपॉन एट के, या फिर और टू से मल्टीप्लाई कर दो तो फोर अपॉन सिक्सटीन के, या एट अपॉन में इसको टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो थर्टी टू के, एंड सो ऑन। मतलब ये सारा जो वैल्यू है ना, सारा फ्रैक्शन रेशियो क्या है, सेम है। समझ में आया कि नहीं आया? तो अब यहाँ पे ये था हमारे पास माइनस सेवन अपॉन वन, इसको अगर टू से मल्टीप्लाई कर देंगे ऊपर और नीचे दोनों न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों को, तो यहाँ से आ जाएगा माइनस फोर्टीन अपॉन टू। अगला एक स्टेप में अगर माइनस थ्री से अगर मल्टीप्लाई करते हैं तो क्या हो जाएगा, माइनस ट्वेंटी वन अपॉन में थ्री एंड सो ऑन। ऐसे ये फ्रैक्शन चलते जाएगा। मतलब रेशियो और फ्रैक्शन न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर को हम सेम नंबर से मल्टीप्लाई कर सकते हैं और डिवाइड कर सकते हैं। समझ में आया कि नहीं आया? समझ नहीं आ रहा है पक्का?
कोई सा भी न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर हो तो हम उसको डिवाइड और मल्टीप्लाई कैसे कर सकते हैं, सेम नंबर से वैल्यू चेंज नहीं होगा, जो फ्रैक्शन और रेशियो होगा वो चेंज नहीं होगा। आप लोगों को समझ में आया कि नहीं आया सारी बातें? हम्म, ठीक है। अब थोड़ा परसेंटेज के थोड़ा और आगे देखते हैं। सबसे पहले मान लो तुम्हारे मार्क्स आ रहे थे 40, कितने मार्क्स स्कोर कर रहे थे? 40, ये टोटल, और टोटल मार्क्स कितना था? टोटल मार्क्स जो था वो था 60 मार्क्स स्कोर। मार्क्स स्कोर कितना था? 40 आउट ऑफ टोटल 60। तो हमने जब परसेंटेज कैलकुलेट किया था कितना परसेंट हो रहा था, कितना हो रहा था? 40 अपॉन 60 इंटू कर देंगे 100, तो इट विल 66.66 और ये परसेंटेज के साइन लगा दे। और दोबारा जब परसेंटेज था फ्रैक्शन में जाना था तो अपॉन 100 कर रहे थे, ठीक है ना। तो ये चीज तो हमने दो चीज पढ़ा कि अगर हमारे पास फ्रैक्शन होगा तो परसेंटेज में जाने के लिए हम क्या करेंगे, व्हाट जाओ, तो अगर हमारे पास परसेंटेज होगा, अगर, अ, फ्रैक्शन होगा, परसेंटेज में जाने के लिए हम क्या कर रहे थे, 100 से मल्टीप्लाई कर रहे थे। अगर फ्रैक्शन होगा और हमें जाना होगा परसेंटेज में तो 100 से डिवाइड कर देंगे। अब सिंपल कोई सा भी, जैसे ये परसेंटेज तो दिया रहेगा ना, परसेंटेज जब जब लिखेगा तो मैं बता रहा हूँ कोई सा भी नंबर होगा उसके बाद में ये परसेंटेज वाली साइन होगी, क्या होगा, परसेंटेज। अब सिंपल सिर्फ एक यही तो याद रखना है, मैं पहले भी बताया हूं कि अगर यहाँ परसेंटेज है तो सिंपल उसके आगे वाला नंबर लिख दो और ये सिंबल के जगह अपॉन में 100 कर दो, हो गया कन्वर्ट फ्रैक्शन में। यही तो है फ्रैक्शन, समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा? परसेंटेज में कोई सी भी वैल्यू दी रहेगी उसको अगर कन्वर्ट करना है तो नंबर लिख लो और अपॉन में 100 कर दो, तो ये तो ऐसे ही दिख रहा है। और अगर हमारे पास तो डिवाइड ऐसे पता चल रहा है ना कि अगर ये सिंबल होगा तो अपॉन क्या करना है हमें, 100 करना है। गॉट इट, समझ में आ रहा है आप लोगों को? अब नेक्स्ट मार्क्स स्कोर कर रहे थे 40, लेकिन अब कुछ एरर होने के वजह से क्या हुआ, आपके मार्क्स होके इंक्रीज हो गए। आपने एक क्वेश्चन सही किया था लेकिन जो टीचर थे उन्होंने उसको गलत किया, बाद में ये जो मार्क्स, मार्क्स इंक्रीज हो जाते हैं और वो हो जाते हैं मान लो 45, कितना हो गया 45%, 45 मार्क्स हो गया। अब कितना परसेंट होगा, पहले मार्क्स आ रहे थे 40, कुछ एरर के वजह से टीचर के चेक नहीं कर पाए तो क्या हो गया 45 हो गया। अब कितना परसेंट होगा कैलकुलेट करो सब।
इंक्रीमेंट नहीं पूछ रहा हूं, अब कितना परसेंट मार्क्स स्कोर्ड होगा? 75 परसेंट। सबके आगे 75 परसेंट। कैसे किया? हम्म तो फ्रैक्शन में अब हमारे पास मार्क्स स्कोर आ रहा था कितना? 45, टोटल मार्क्स तो था 60 और हमें फ्रैक्शन से जाना है परसेंटेज में, तो करते हैं इंटू हंड्रेड। अगर इसको हम डिवाइड करेंगे 15 से अगर डिवाइड करेंगे तो ये 4 टाइम्स में, ये 3 टाइम्स में, 4 से डिवाइड करेंगे तो 25 होगा। 25 into three is equal to seventy five percent. Symbol लगाए थे ना सब लोग? हम्म, सिर्फ 75 तो नहीं लिखे, तो ये क्या होगा? 75 परसेंट हो गया, ठीक है ना। अब क्वेश्चन आ सकता है कि कितना परसेंट मार्क्स इंक्रीज हुआ, कैसे, how,
Increase value
very good. तो मार्क्स इंक्रीज सबसे पहले अब यहां पे देखते हैं, इंक्रीज्ड परसेंटेज अगर निकालेंगे तो क्या होगा, मार्क्स इंक्रीज्ड अपॉन में स्मॉलर वैल्यू इंटू कर देते हैं हंड्रेड। स्मॉलर वैल्यू क्या होगा, फोर्टी। कभी भी हमें जब, अब ये स्मॉलर वैल्यू क्या होगा, जब जो सबसे हमारा बेस वैल्यू जो हम स्कोर कर रहे थे, तो हमने कितना मार्क्स स्कोर किया था सबसे पहले, इनिशियली फोर्टी मार्क्स, तो ये मार्क्स इंक्रीज कितना होगा, कैलकुलेटेड मार्क्स इंक्रीज कितना होगा, फाइव। मार्क्स इंक्रीज यहां लिख लो, mark increase is equal to, ये फोर्टी फाइव अभी आया और पहले कितना था फोर्टी, तो forty five minus forty we will get five, ठीक है। तो यहाँ पे हो जाएगा फाइव अपॉन फोर्टी इंटू हंड्रेड। समझ में आया कि नहीं आया? फाइव से फाइव से जब डिवाइड करेंगे तो एट टाइम्स में, और जब इसको डिवाइड करेंगे तो ये आ जाएगा ट्वेल्व पॉइंट। समझ में आया कि नहीं आया? हम्म, मार्क्स इंक्रीज अब कैलकुलेट हो जाएगा कि कैसे 40 परसेंट मार्क्स था, ये 45 हो गया, तो कितना परसेंट इंक्रीज हुआ, इंक्रीज कितना परसेंट हुआ, उसके लिए मार्क्ड इंक्रीज कितना हुआ, स्मॉलर वैल्यू इंटू हंड्रेड, और पूरा वैल्यू सॉल्व करके कितना आया, ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट। समझ में आया कि नहीं आया? हम्म, अब थोड़ा सैलरी के ऊपर क्वेश्चन देखते हैं, ठीक है। हम्म।
क्या लिख रहे हो? जो पीछे वाला नोट डाउन करना है, नोट डाउन कर लो जिसको करना। हो गया, डन। लास्ट समझ में आ रहा है? कोई डाउट? कभी भी कोई डाउट रहा हो आप लोगों को समझ ना आया हो कुछ भी, ऐसा है? ठीक है। मान लेते एक पर्सन की जो सैलरी है वो कितना है, कितना है ले बताओ, ट्वेंटी थाउजेंड मान लो। कितना पर्सन की सैलरी है? ट्वेंटी थाउजेंड। अब ये इंक्रीज हो जाता है नेक्स्ट ईयर में, कितना हो जाएगा? ट्वेंटी टू थाउजेंड। कितना परसेंट इंक्रीज हुआ सैलरी? तो हमने क्या कैलकुलेट करेंगे, पर चेंज कितने का हुआ, सैलरी चेंज अपॉन में स्मॉलर वैल्यू इंटू हंड्रेड करेंगे। क्या करेंगे? सैलरी चेंज नेक्स्ट ईयर में, ये मान लो ये सैलरी थी पहले, सैलरी थी ये ट्वेंटी थाउजेंड से हो जाती है ट्वेंटी टू थाउजेंड हो जाता है, ठीक है। परसेंटेज इंक्रीज, परसेंटेज चेंज, कितना परसेंट चेंज हुआ सैलरी, तो हम क्या करेंगे, चेंज अपॉन में स्मॉलर वैल्यू, राइटिंग तो समझ में आ रही है ना सबको, स्मॉलर चेंज कितने का हुआ अपॉन में स्मॉलर वैल्यू और इंटू हंड्रेड कर देंगे। क्या करेंगे? इंटू हंड्रेड करेंगे। समझ में आया कि नहीं आया सबको? तो चेंज कितने का हुआ, अगर चेंज यहाँ पे हम कैलकुलेट कर लेते हैं, सैलरी चेंज। अब ये सब बहुत बेसिक चीजें हैं, आप लोगों को समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? हम्म, तो ये ट्वेंटी टू थाउजेंड, ट्वेंटी थाउजेंड जब सब्ट्रैक्ट करेंगे तो कितना आ जाएगा? टू थाउजेंड आएगा। तो यहाँ पे परसेंटेज जो होगा, परसेंटेज चेंज परसेंटेज चेंज, परसेंट कितना परसेंट चेंज हुआ सैलरी में, ये हो जाएगा हमारा बराबर चेंज कितना आया two thousand, two thousand upon smaller value कितना है ट्वेंटी थाउजेंड, कितना है ट्वेंटी थाउजेंड और कर देंगे इंटू हंड्रेड, ठीक है। ये थ्री जीरो से थ्री जीरो होगा कैंसिल आउट, ये टू से ये टू कैंसिल और ये टेन से जीरो से एक जीरो कैंसिल आउट हो जाएगा, तो कितना आएगा टेन परसेंट। तो इंक्रीज कितना हुआ, सैलरी कितना इंक्रीज हुआ टेन परसेंट। समझ में आया कि नहीं आया? समझ में आया? हम्म, नोट डाउन नहीं करना है, कर लियो। ये सब समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है सबको? कोई डाउट तो नहीं है? हम्म, नेक्स्ट, अब अगर कितना इंक्रीज हुआ, जैसे हमारे पास ये गिवन था ना, जैसे हमने यहाँ पे देखा था कि ये ट्वेंटी थाउजेंड से हो गया twenty two thousand, twenty two thousand, तो हमें पूछा था कि परसेंटेज कितना चेंज हुआ, क्या हुआ, परसेंट कितना चेंज हुआ। अगर हमारे पास दिया हो कि टेन परसेंट चेंज हो रहा है, टेन परसेंट का इंक्रीज हो रहा है या टेन परसेंट का डिक्रीज हो रहा है, फाइव परसेंट का इंक्रीज हो गया, समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा? तो हमारे पास इस बार दिया था कि कितना हो जाता है सैलरी, ट्वेंटी थाउजेंड से ट्वेंटी टू थाउजेंड इंक्रीज हो गया सैलरी, ठीक है ना, टू थाउजेंड इंक्रीज हो गया। अब हमारे पास ये नहीं परसेंटेज में, जैसे ये टेन परसेंट हमारे पास आया कि टेन परसेंट इंक्रीज हुआ, अगर ऐसे ही मान लो अब सैलरी था वही सेम ट्वेंटी थाउजेंड, ट्वेंटी थाउजेंड, अब अगर ये टेन परसेंट इंक्रीज हो जाता है, टेन परसेंट क्या होगा, अगर इंक्रीज हो गया तब सैलरी कितना होगा? अभी तक तो हमें सेम वही कितना होगा, तो इस बार तो हमें पता चला, अभी हमने पीछे किया था तो हम बता देंगे ट्वेंटी टू थाउजेंड हो जाएगा। क्या होगा, ट्वेंटी टू थाउजेंड हो गया। अगर ट्वेंटी परसेंट इंक्रीज हो जाए तब क्या होगा? हाउ, ठीक है, आपको समझ में आया कैसे होगा, कितना होगा पहले वैल्यू इंक्रीज जो सैलरी होगा वो कितना होगा? टेन परसेंट नहीं कह रहा हूं, जैसे मान लो ट्वेंटी थाउजेंड था, सबको समझ में आ रहा है? हम्म, समझ में आ रहा है? ट्वेंटी थाउजेंड था, ये अगर टेन परसेंट इंक्रीज हुआ तो कितना हो गया ट्वेंटी टू थाउजेंड, ये तो हमने पीछे देखा था। अब अगर ये जो सैलरी पहले तो ट्वेंटी, ट्वेंटी थाउजेंड था, अब ये ट्वेंटी परसेंट इंक्रीज हो रहा है, कितना हो रहा है ट्वेंटी परसेंट इंक्रीज हो जा रहा है, ठीक है ना। तो ये जो सैलरी होगा ये हम मान लेते हैं, अगर ये हमारे पास कभी भी इनिशियल वैल्यू लेना हो तो उसको लेते हैं हम हंड्रेड, कितना लेते हैं हंड्रेड लेंगे। ये हमारे पास अगर मान लो मेरे पास मेरी सैलरी अगर ट्वेंटी थाउजेंड तो वो क्या है हंड्रेड परसेंट है, मेरे लिए क्या है वो हंड्रेड परसेंट है, पूरा वैल्यू है ना। हंड्रेड परसेंट क्या, अगर हंड्रेड मार्क्स का एग्जाम हो रहा था तो आपने स्कोर कर रहा था 66.66 परसेंट, कितना? 66.66। अब मेरी अगर सैलरी आ रही है अगर 20,000 तो वो तो पूरा मेरे पास आ रही है ना, स्कूल का मार्क्स थोड़ी है जो कट रहा है। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है सबको? तो वो क्या हुआ, ये जो वैल्यू होगी ये 20,000, ये होगा हमारा टोटल 100% की वैल्यू, ये है 100% की वैल्यू, ठीक है ना। अब ये 100 से 20% इंक्रीज होगा तो कितना हो जाएगा, 120%। कितना होगा लास्ट, समझ में आ रहा है, कितना हो जाएगा, 120% होगा। पहले सैलरी थी मेरी 100%, अब 20% का इंक्रीज होगा तो वो हो जाएगा 120%। तो इसको हम मल्टीप्लाई कर देंगे। ये जो 20,000 था वो 100% की वैल्यू है, हमें कैलकुलेट करना है 120% की वैल्यू। समझ में आया कि नहीं आया? पक्का? अगर डाउट नहीं है, डाउट लेके नहीं जाना, सेलेक्ट होना है कि नहीं सबको सेलेक्ट होना है, तो यहाँ डाउट करने से कुछ नहीं होगा, ठीक है ना। आपको जो भी कोई क्वेश्चन है, कहीं पे भी कोई डाउट रहा, नहीं समझ में आया, तो आप इजीली पूछ सकते हो। ये फॉर्मेट समझ में आ रहा है? मेरी सैलरी हरदम क्या होगी, 100%। क्या होगी, 100%। अब ये 20% का इंक्रीज होगा तो हमें तो 120% की वैल्यू कैलकुलेट करना है। तो यहां से अगर ये मान लो बीस रुपए है हमारे पास, वी हैव ट्वेंटी रुपीज। अब इसको फोर पार्ट्स में अगर डिवाइड करना है तो क्या हो जाएगा, सबको फाइव फाइव मिलेगा, ठीक है ना, फाइव मिला। अगर इसको अगर हमें इंक्रीज करना हो, अब इस ट्वेंटी को अगर मान लो फाइव लोगों में डिवाइड करना था, फाइव लोगों में डिवाइड करना था, क्या करेंगे, ट्वेंटी और अपॉन में फाइव करेंगे, तो यहां से क्या आएगा, फोर आएगा। तो इसको रहने दो। तो यही देखो, तो ये जो ट्वेंटी थाउजेंड था उसको हमने हंड्रेड से डिवाइड किया और इंक्रीज हो गया कितना, 120। अब पहले वाले के अगर एग्जांपल से देखें तो ये ट्वेंटी थाउजेंड, ये तो पूरा हंड्रेड परसेंट की वैल्यू था। किसका वैल्यू था, हंड्रेड परसेंट। टेन परसेंट जब इंक्रीज होगा तो ट्वेंटी टू थाउजेंड आना चाहिए, आना चाहिए ना। तो देखो हमने ट्वेंटी थाउजेंड को हंड्रेड से, ये हंड्रेड की वैल्यू है, अब अगर टेन परसेंट इंक्रीज होगा तो one hundred ten percent salary हो गया होगा, ठीक है ना। अब ये टू परसेंटेज से ये परसेंटेज कट जाएगा, ठीक है ना। ये हंड्रेड से टू जीरो कैंसिल आउट होगा और टू इंटू इलेवन कितना हो जाएगा, ट्वेंटी टू, और एक दो और तीन जीरो बच गए, तो एक दो और तीन जीरो। देखो टेन परसेंट इंक्रीज करने पे ट्वेंटी टू थाउजेंड आ रहा है कि नहीं आ रहा है सेम। वैसे ही अब हमें किसी भी वैल्यू का निकालना हो तो 20 अपॉन में टोटल 100 परसेंट लिखेंगे और इनटू का कर देंगे 120। तो यहां से देखो परसेंटेज से ये परसेंटेज कट जाएगा, ठीक है ना। एक डिवाइड में है और एक क्या है, मल्टीप्लीकेशन में है, तो ये कैंसिल आउट होगा। टू जीरो से टू जीरो कैंसिल आउट और ये वन ट्वेंटी इंटू टू हंड्रेड क्या होगा, टू हंड्रेड इंटू वन ट्वेंटी, ठीक है ना। तो twelve into two twenty four, twelve into two twenty four, एक दो और तीन जीरो रिमेनिंग है, तो ये हो जाएगा एक दो और तीन जीरो।
समझ में आया कि नहीं सबको? तो सैलरी अब ये हमारे पास फाइनल इंक्रीज होके हो चुकी होगी ट्वेंटी फोर थाउज़ेंड। समझ में आ रहा है? इधर तो नहीं बैठना, दिख रहा है? हम्म, समझ में आ रहा है? तो ये सबको समझ में आएगा नहीं? अब मान लो कल के दिन सैलरी हमारी डिक्रीज हो जाती है, सैलरी क्या होती है? डिक्रीज हो जाएगी। सेम यही ट्वेंटी थाउजेंड हमारी सैलरी थी, ठीक है ना, ये अब टेन परसेंट डिक्रीज हो जाती है, तब कितना सैलरी होगा? नाइन्टी परसेंट से मल्टीप्लाई तो करेंगे, लेकिन अब ये जो है ये हमारा डिक्रीज्ड बाय डिक्रीज्ड बाय टेन परसेंट। कितना डिक्रीज होता है किससे? टेन परसेंट से, ठीक है ना। तो अब ये क्या हो जाएगा, अभी सेम हमने देखा जो भी नंबर हो जो भी सैलरी हो उसको वैल्यू लिख लेंगे। ये जो है हंड्रेड परसेंट की वैल्यू है, अब दस परसेंट का डिक्रीज हो गया तो ये हंड्रेड के जगह क्या होगा, नाइन्टी परसेंट होगा, तो इंटू कर देंगे नाइन्टी परसेंट, परसेंट से परसेंट कैंसिल आउट, टू जीरो से टू जीरो, और यहाँ पे आ जाएगा हमारे पास two hundred into ninety, nine to जा eighteen, remaining three zero, eighteen thousand will be our salary. समझ में आया कि नहीं आया? अब ये तो हो गया। अब ट्वेंटी परसेंट अगर डिक्रीज हो जाता, ये ten percent, ten percent decrease, decrease कितना हुआ टेन परसेंट। अगर ये ट्वेंटी परसेंट डिक्रीज होगा तो कितना होगा, ट्वेंटी परसेंट अगर डिक्रीज बाय ट्वेंटी परसेंट तो सेम वही फॉर्मेट एक ही है, टोटल सैलरी लिखो अपॉन में ये टोटल हंड्रेड परसेंट की वैल्यू है, ट्वेंटी परसेंट कम हो गया तो ये अब कितना हुआ एटी का आंसर हुआ, तो इंटू अब एटी परसेंट की वैल्यू करेंगे, परसेंट से परसेंट है, two zero two zero cancel out करेगा, ये होगा two hundred into eighty will be which will equal to sixty thousand. समझ में आया कि नहीं आया? सबको समझ में आया? कोई डाउट तो नहीं है? ठीक है। अब ये तो था कि एक वैल्यू बस या तो इंक्रीज हो रहा था या डिक्रीज हो रहा था, ठीक है। अब एक नेक्स्ट टाइप और देखते हैं। सबसे पहले मान लो ट्वेंटी थाउजेंड अमाउंट था टोटल, सैलरी था टोटल कितना ट्वेंटी थाउजेंड, ठीक है ना। नोट करना है, क्या नाम है तुम्हारा? हाँ? प्रत्नेश, कर लो जिसको नोट डाउन करना हो।
आर्यन समझ में आ रहा है? हम्म, कोई डाउट तो नहीं है? हो गया? हो गया? लिखे हो कि बस ऐसे ही हो गया? समझ में आ रहा है ना? लिखना भी जरूरी है, किस लिए? रिवीजन करने के लिए। अगर बाद में कभी एग्जाम वगैरह करीब आए तो ये सब देख लो कि अगर ट्वेंटी परसेंट इंक्रीज हो डिक्रीज हो तो किस तरीके से करते हैं। बाकी ये चीज़ें तो एकदम दिमाग में याद रखना आप लोगों को कि अगर ट्वेंटी थाउजेंड होगा तो वो तो मेरा पूरा हंड्रेड परसेंट है ना, उसमें से तो कोई डिक्रीज हो नहीं रहा, तो वो क्या है, वो हंड्रेड परसेंट की वैल्यू है। डिक्रीज हो रहा है तो टेन परसेंट का डिक्रीज हुआ तो वो अब नाइन्टी परसेंट हो गया होगा, तो टू ट्वेंटी थाउजेंड अपॉन में हंड्रेड इंटू नाइन्टी कर देंगे, ठीक है।